नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel INDUSTRIAL SOLUTIONS में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो के अंदर हम फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे कि कैसे हम पता करते हैं ट्रांसफार्मर्स की Primary Winding कौन सी होती है और Secondary Winding कौन सी होती है। इसको पता करने के लिए फ्रेंड्स हम यूज़ करेंगे अपना डिजिटल मल्टीमीटर। आप ओम मीटर का यूज़ कर सकते हैं Primary और Secondary Winding को पता करने के लिए Transformer की। तो चलिए फ्रेंड्स डायरेक्टली हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं फ्रेंड्स, दो डिफरेंट टाइप्स के Transformer है मेरे पास। ये नॉर्मल Transformer है जिसमें दो वायर Primary साइड आ रहे होंगे और दो वायर आपके Secondary साइड। और ये मैंने रिसेंटली नया Transformer लिया है जो कि सेंटर टैप Transformer बोला जाता है, जिसके अंदर आप देख सकते हैं क्लियरली एक साइड दो वायर हैं और एक साइड आपके तीन वायर हैं। तो जो फ्रेंड आप नया मार्केट से Transformer परचेज करते हो उसके ऊपर क्लियरली विजिबल होता है। कई बार ये भी लिखा होता है कि Primary साइड कौन सी है या फिर Secondary कौन सी है। अब इसके ऊपर देख सकते हैं लिखा हुआ है 909, मतलब ये क्लियरली दिखा रहा है हमें ये ब्लैक वाला वायर आपका कॉमन है और इन दोनों पे हमें 9 वोल्ट मिलेगा, ब्लैक और इधर वाले ब्लू पे। सिमिलरली इस दोनों पे भी हमें 9 वोल्ट सप्लाई मिलेगी। ये आपके दो वायर हैं, तो इसमें हमें क्लियरली समझ में आ रहा है कि ये आपकी Primary साइड हो जाएगी, या फिर मैं कहूँ इस पर अपनी सप्लाई वोल्टेज कनेक्ट करेंगे 240 वोल्ट, और ये आपका Output है तो ये आपकी Secondary हो जाएगी। लेकिन प्रॉब्लम हमें कहाँ आती है फ्रेंड, ये आपका Transformer है जिसको मैंने मशीन से निकाला है, अपनी पुराना सीडी प्लेयर था उससे निकाला है। अब इसकी कुछ भी नेम प्लेट देख लीजिए, कहीं भी कुछ लिखा नहीं है Primary कौन सी है Secondary कौन सी है। तो इसको कैसे पता करेंगे फ्रेंड्स? ये अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारी आती है कि हम Primary पे मतलब लोड किधर कनेक्ट करें और इनपुट सप्लाई कहाँ दें। एक कॉन्सेप्ट होता है फ्रेंड, 90% केसेस में कॉन्सेप्ट हमेशा क्लियर करेक्ट होता है। जो भी आपके रेड कलर के वायर होते हैं Transformer पे, रेड वाले वायर हमेशा Primary होते हैं और दूसरे कलर जैसे ब्लैक Output होगा या फिर ब्लू Output रहेगा। लेकिन कुछ केसेस में प्रॉब्लम भी आपको क्रिएट कर देता है, पर आपको समझने के रखना है अगर रेड वाला वायर है ये आपका Primary ही रहेगा। अब एग्जैक्टली पता करने के लिए हम यूज़ करेंगे मल्टीमीटर का, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ी सी आपको Transformer की थ्योरी समझा देता हूँ ताकि आपको कॉन्सेप्ट समझने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। उसके लिए क्या करेंगे फ्रेंड, एक्चुअली में दो टाइप्स के Transformer होते हैं। एक होता है आपका स्टेप अप और एक स्टेप डाउन, स्टेप डाउन और एक स्टेप अप Transformer. हल्का सा मैं इसका एक डायग्राम भी बना देता हूँ Transformer का। क्या होता है, एक आपकी सेंटर कोर होती है, ये आपकी Transformer कोर हो गई, और इसके दोनों साइड में आपकी एक वाइंडिंग्स होती हैं जिसको हम Primary के नाम से और Secondary के नाम से जानते हैं। जनरली जो आपके स्टेप डाउन Transformer होते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स में स्टेप डाउन यूज होते हैं, जिसमें आप हाई वोल्टेज देते हैं Primary पे, और जो Secondary होती है आपकी लो वोल्टेज वाइंडिंग होती है। तो ये हमने एक वाइंडिंग बना दी है, और ये आपकी Secondary Winding है, इस पे नंबर ऑफ टर्न्स कम है। यहाँ पे आप देंगे लाइन न्यूट्रल 240 वोल्ट मान लीजिए, और यहाँ आपका आउटपुट कुछ भी हो सकता है, 12 वोल्ट भी हो सकता है, 48 वोल्ट हो सकता है, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है। अब फ्रेंड इस क्लियरली है, अगर मैं स्टेप डाउन Transformer की बात करूँ तो नंबर ऑफ टर्न्स जो होते हैं Primary में ज़्यादा होते हैं एज कंपेयर टू Secondary। अब नंबर ऑफ टर्न्स अगर Primary में ज़्यादा हैं तो क्लियरली जो उसका रेजिस्टेंस होगा वो भी ज़्यादा होगा। इसका मतलब resistance of Primary will be greater than resistance of Secondary। वहीं अगर हम स्टेप अप Transformer की बात करें तो स्टेप अप में क्या होता है, Secondary पे ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं। मतलब अगर आप 240 वोल्ट दे रहे हैं और ये अगर स्टेप अप Transformer होता तो हो सकता है ये 400 वोल्ट आउटपुट देता। उस केस में क्या हो जाएगा, स्टेप अप वाले केस में Primary के टर्न्स कम होते हैं Secondary से, और उसी के साथ ही Primary का रेजिस्टेंस भी कम हो जाएगा Secondary से। अब जो हमारे पास Transformer फ्रेंड, ये स्टेप डाउन Transformer है जिसमें इनपुट वोल्टेज Primary साइड पे जो होगा वो ज़्यादा रहता है और जो आउटपुट कम होता है, और ये वाला ही हमारा स्टेप डाउन Transformer ही है। अब इनको पता करते हैं। सबसे पहले मैं ले लेता हूँ ये स्टेप सेंटर टैप Transformer। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीमीटर को ओम के ऊपर सेट करना पड़ेगा। ये मैंने 200 ओम पे रेंज सेट कर दी है सबसे पहले, और हमने एक ये ब्लैक वाला वायर लिया, इसको कनेक्ट किया, और ये ब्लू वाला लिया, इसको भी कनेक्ट किया। तो ये पंद्रह तेरह ओम इसने रेजिस्टेंस शो किया है, 13 ओम। तो हम लिख लेते हैं ब्लैक और ब्लू पे कितना आ रहा है, सेंटर टैप Transformer के ब्लैक वाले और ब्लू वायर पे, ब्लैक और ब्लू वायर पे 13 ओम आ रहा है। अब आप इसको ले लीजिए, ये रेड वाले वायर सेम, इसके लिए भी हम यही कंसिडर करेंगे। ये कुछ शो नहीं कर रहा है फ्रेंड, इसका मतलब हमें अपनी रेंज को इंक्रीज करना होगा। मैं 2000 कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं इसने दिखाया 507, 506 ओम, मतलब रेड वाले वायर्स पे हमें कितना मिल रहा है रेजिस्टेंस, 506 ओम। तो क्लियरली है फ्रेंड, हमारा रेजिस्टेंस कौन सी साइड का ज़्यादा है, ये रेड वायर का। तो ये वाली वाइन, ये वाली साइड कौन सी होगी आपकी Primary, क्योंकि Primary नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होते हैं तो उसका रेजिस्टेंस भी ज़्यादा होगा, और Secondary में नंबर ऑफ टर्न्स हमारे कम होते हैं तो उसका रेजिस्टेंस भी कम होगा। एक और चीज़ बता देता हूँ, जैसे ये है, इन दोनों पे 9 वोल्ट मिलेगा और इन दोनों पे भी नौ वोल्ट, 9 वोल्ट मिलेगा। अगर आप दोनों ब्लू ब्लू का आउटपुट कनेक्ट करेंगे तो आपको मिलेगा 18 वोल्ट्स। इस वाले Transformer को भी हम चेक कर लेते हैं एक बार फ्रेंड। वही रेजिस्टेंस मिला, मैंने सबसे पहले 200 ओम की रेंज सेट की, ये ब्लैक वायर को मैंने कनेक्ट किया, ये आ गया आपका 1.5 ओम। ब्लैक वाले वायर्स पे हमें मिल रहा है 1.5। अब हम इसको रेड वाले पे चेक कर लेते हैं, इन पे जैसे हम कनेक्ट करेंगे, इस केस में मिल रहा है हमें रेड वायर्स पे थर्टी टू ओम्स और यहाँ मिल रहा था हमें वन पॉइंट फाइव ओम। इसका मतलब रेजिस्टेंस किसका ज़्यादा है, ये। तो ये आपकी हो जाएगी Primary Winding और ये वाली हो जाएगी आपकी Secondary Winding, जहाँ पे आप लोड कनेक्ट करेंगे। तो इस तरह से हम पता करते हैं फ्रेंड्स Transformer की Primary और Secondary Winding। इसके ऊपर मैं एक और वीडियो बनाऊंगा फ्रेंड्स, उसमें मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे हम पता करते हैं Transformer शॉर्ट है या नहीं है, मतलब कि खराब है या नहीं है, उसको कैसे हम पता करते हैं, वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको समझाऊंगा। जब तक के लिए फ्रेंड्स आज का जो कॉन्सेप्ट है अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए फ्रेंड्स, ज़्यादा से वीडियो को शेयर कीजिए। इसके बाद भी आपका कोई डाउट बचता है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए फ्रेंड्स, शेयर कीजिए and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.